वालकम इब्रिवन आज आपनी आपनी आमी टीयू लेल ने बिस्टी सियासाइटी इंट्रांस प्रिप्रेशन का लागी पास्टेर कोईशन सोलूशन को अरको वीडियो ले आरे आएका छो जहां आजा Model SET 2017 को Part 4 डिस्कसन गरी ने छा र इस्पेशल ले आजा Physics का कईशन ओर उने चान एदे तपाय अरले 2077 CSIT Model Set Solution को अगिल्लो वीडियो अरु यहर नुवाईको छाइना बाने चैनल को प्लेलिस्ट चे गरना सक्ना उन्छा जा ब्यस्टी CSIT इंट्रांस प्रिफिरेशन बाने वटा प्लेलिस्ट चा तियां गर्या तपाय अरले वीडियो रेना सक्ना उन्छा 2077 CSIT Model Set Solution को अगिल्लो पार्ट अरुमा आमिले 60 ओटा क्वेशन से अल्रेदी सल्व गरी सगेगा शूँ ते बायरा आजा आमिलाई फर्स्ट क्वेशन को टुपमा क्वेशन नमर 61 छा क्वेशन ले वान्छा, light of wavelength 550 nanometer falls normally on a slit of width 22 times 10 to the power minus 5 centimeter दा अंगुलर पोजिशन अब 2nd minima from central maxima will be बनेरा क्वेशन ले सोदियो option अरुदियो को सब 14.5 degree, 30 degree, 42 degree और 62 degree यो क्वेशन चे आम्रो class 12 को light optics पोर्षन को diffraction बने चाप्रट बटा सोदियो जा आचा या मिले front first diffraction at single slit बने रो पड़े का थियू रतिया आमिले minima र maxima को लागी के condition अरू पड़े का थियू जा minima को लागी condition क्यों थियो तो बंदा d sin theta phase difference equal to integral multiple of lambda n lambda हों थियो बने maxima को लागी क्यों थियो 2n plus 1 lambda by 2 अर्था odd number multiple of lambda by 2 equal to phase difference हों थियो या आमिला minima को लागी शोदेगो था, second minima को लागी त यह बार आमिले d sin theta equal to n lambda formula यूज गरे। जा आमरो n equal to 2 गवायो, second minima को लागी या आमिले n equal to 2 राखे रा चे, sin theta equal to n lambda by g गरे रा value राखे रा value राखदा चे आमरो theta का value कती आयो साइं इन्बर्स 0.5 इकोल टु 30 डिग्री छे यामरो थीटा को ब्यालो आयो चुन चे यामरो अप्शन बी माँ छा तेस्ते क्वेशन नामर शिक्स्टी टू छा अ पर्शन इस इन रूम उच्छ चीलिंग एन टु एड़सेंट वाल्स आर मिरर्स इनोरो पेमेचक्वेशन वाल्स नामर अप्शनिया चैन रहां दूर्य मासेशल्स 2019-19108 बिस्ति गता हैं तो थीटा माइनस वान राइना यह अरो दूआ एडजर्सेंट वाल अरो उन्भाने तीनोर विछको एंगल है कती हुँँचा 90 डिगरी हुँचा ते वारो थीटा कट हमां मेले 90 डिगरी राख्यों माइनस वान गरेर एंग त्री आयो यो मान्चे रा यो दू यो यटा एडरस न वाल अर ले बनायको त्रोटा इमेज गरेर शीलिंको मिर्ण लागी चें काथी ओटा अबजेक्ट भायो ता भण्दा चार अबजेक्ट अरू भण्दा ख़ाए index is 1.414 and prisma angle is 60 degree then minimum deviation of light will be बने रो क्वेशन लेशो दियो आमेला याँ prisma को refractive index दिये को छा रो prisma angle पनी दिये को छा रामेला के निकालनो छा था बंदा minimum deviation निकालनो छा तेसको लागी आमी संगा minimum deviation को केसमा refractive index को formula छा mu equal to sin a plus del m divided by sin a by 2 जुन्चे आमरो formula आओ refractive index of prisma को तेवानी कुन केसमा था बंदा minimum deviation को केसमा या आमेले बैलो अरू राखो आमेला mu को बैलो दियेको 1.414 तेस्ते sin a by 2 बनेको sin 60 by 2 उने बयो sin 30 degree जुन्चे 0.5 उन्च रेसले यता ग़र multiply गरेओ equal to sin prisma angle 60 degree plus del m आमेला निकालनो छा minimum deviation divided by 2 formula को 2 इसले आमेले solve गरो यो sin येता गयो sin inverse 0.707 बायो equal to 60 plus del m by 2 बायो इसले solve गर्दा आमरो del m और था minimum deviation को value चेको ती आयो ता बंदा 30 degree आयो जुन्चे आमरो option a मा अचा तेस्ते question number 64 अ sound wave as frequency 500 hertz and velocity 360 meter per second what is the distance between two particles having phase difference 60 degree आमेले युटा sound wave को frequency और velocity दियो रा आमेले दुए युटा particle को बिजमा साइ distance निकालनो छा distance मतलबती नोर बिचको path difference निकालनो छा phase difference 60 degree बायो केसमा तेसको लागे आमला frequency दियेको सा velocity दियेको सा या बाट आमेले lambda को निकालो लेंडा इकल टू बी बाई अफ यो फर्मुला से आमरो भी इकल टू एकल टू एकल टू एकल टू अफ लेंडा बाट दियेको इकल टू 360 divided by 500 गरेर आम्रो 0.72 आयो तियो चाहीं मीटर मा उन्छा तेसला मेली cm मा लगना का लागी 72 cm बायो 72 cm एकल लेंडा ओ बाने यो लेंडा को मीनिंग बाट आमेला के था आउन्छा था बंदा लेंडा अर्था वेब लेंध बाने को की होता path difference हो कुण केस मा था बंदा phase difference चाहीं 360 डिगरी बायको केस मा लेंडा चाहीं path difference हो बने आमेलाई phase difference 60 डिगरी बायको वेला आमा path difference निकालनो शो तेसको लागे आमेले के यूज गरे उता बंदा 60 डिगरी को लागे आमेले उनिटरी मेथड लागाए रह लेंडा दीबाइबाइबाइबाइबाइब 360 टाइम 60 cm गरे आमरो कती आयो 12 cm आयो जुन चाहीं दुयोटा पाटी गर्को भीसमा इस्टिरेंस हो path difference हो जुन चाहीं देगो छो तुयोटा fixed charge अरो छो Q रफो Q रथिन और को भीसको distance कती छो R छो Q रफो Q छो तिन और को भीसको distance R छो आमेले उता third charge प्लेस गरनो छो जशको कारनले चाहां यो system चाह इकुल बेरियम मा उन छो और थात त्याहां कुन आई पनी force act गर देना तिसको लागी किय वर इक्विल बेरियम थर्ड चार्च रूद बी नेगेटिव इनोर दुएएट पोजीठीच रोध इनोरे एक्विल बेरियम महा लाएउना का लागी छे हम लोटा बीचे नेगेटिब चार्च चार्च चाहिएँछ and force of attraction due to both the charges on Q should be same equal frame मा हुना को लागी Q अन्ने योटा negative charge प्लेश कर्छो रा Q मा Q रा 4Q दुबाइले लागने force चाएं सेम उन्नो पर्छो तिस कारें लेशा system equal frame मा हुन्छ रा innerubis लागने force equal हुना को लागी condition हुन्छ columns ला लगाऊंछ वा मिले तिया हम force को फर्मुला की हुन्छा था बंदा Q times Q दूटा चार्ज यो चार्ज रो यो चार्ज Q times Q divided by x square innerubis को distance को square equal to 4Q मा लागने force को लागी Q times 4Q divided by Q रो 4Q बिश को distance कोती चा R minus X सा R minus X को square या बाटा आमिले solve गर्दा X को बैलो कोती आउच था बंदा R by 3 आउच यो चार्ज को को डिस्टेंस न यो R by 3 from Q आयो जुन्चे आमरो अप्सन मा चाही न ते बाएर आमिले 4Q बाटा डिस्टेंस निकाल चो 4Q बाटा यो प्लेस कोरियो येको चार्ज को डिस्टेंस येको ती उन्च ता बंदा R minus X जा आमिले X को बाएलो निकाले सके हो R by 3 R minus X R minus R by 3 इकोल टु 2R by 3 from Q आयो जुन्चे आमरो अप्सन अ मा चाही ते बाएलो 66 चाही न इक्वेल कैपासिटर्स आर फर्स कनेक्टेंस इन सेरीज and then in parallel the ratio of maximum to minimum कैपासिटर्स इस बनेरा आमला कोईशन ले सोदियो कोईशन चाहा आमिला कैपासिटर्स बने चाप्टर बाटा सोदियेगो चाहा अब आमिले series रा parallel को केश्मा चाहा equivalent capacitance निकालो जा series को केश्मा equivalent capacitance कती उन्च ता बंदा C is equal to C divided by n भायो योचा आमरो formula आओ equivalent capacitance of n capacitor for series को लागियो C divided by n आयो जुनसाइ minimum होंच C divided by n भायो परची यो minimum होने भायो तेस्दी parallel को केश्मा equivalent capacitance Cp equal to nc होने भायो योचा है maximum होने भायो C लाए यानले divide गरनू रा यानले C लाए multiply गरनू माम minimum से कोने भायो ता बंदा obviously C divided by n होने भायो रा C times n से आमरो maximum होने भायो आमिले रेशियो सोदेगो सा maximum to minimum को nc divided by c divided by n भायो आमिले यावट ratio करती आयो n square is to 1 आयो जुनसाइ आमरो option यह माँचा तेस्थते question no.67 छा आमिसंग Eater coil is cut into two equal parts and only one part is used in the Eater How will the heat generated vary? question लेवननाकोजेगो की होता बंदा हमिसंग Eater को लागी होटा coil त्यों coil लाइज है आमिले cut error और 3rd 2 heat उक राजाएं 2 आपर्ट माँञाएं त्यों coil को आधा पर्ट माँटर heat generate गरने use गरें सुरुको coil ले generate गरेको heat आधा गराईष के पचीको coil लिए जिनेरेट गरने हीट कासरी वेराई गर्षा वन्हेरा आम लेक्वेशन लेशो देको छा तिसको लागे आम यहोटा कंसेप्ट बुझाँ पहिला आट यहां पनी आट डिबाइड बाइड ट उने बायो कि नोगी न वर भीश डायरेक्ट रिलेसंच अ यदि फाइनल लेन्थ यहल्द इकोल्ट लवाई टु रो आट शिकल्ट पासरी जिनेरेट उन्हें उन्हें था वंदा आमिसंग जूल्स लॉफ फिटिंग बाट फ़र् सब्सक्राइब तपर लेसमा सिधाई R को व्यालु राखेर गरनों वला त्यों से रॉंग उना आऊछा किनों कि यो आई छा आई संगा पनी आम्रो रेजिस्टेंस लुके कौन्छा ओम शला बाटाचा आम्रो आई संगा पनी आर लुके कौन्छा टे बाटा आमिले सलाइपनी R को फॉं मा लेख्यो इसक्कार डिबाइड बाइड बाइड रिसक्कार चंग यो माथिको आर कौटियो आल को स्या सा रडियास मेरो कि रायो टू टाइमस याज से आमरो एंसर होने बाया चुन्चे आमरो ऑप्शन बी मा अचा डावल्ड होने बाया तेस्टे आमी संग और को क्वेशन नमर 68 छा और 50 बोल्ट बैटरी इस कनेक्टेद अक्रोस 10 ohm इसको लागे आमी सर्कीट डाग्राम बनाओ आमी लाए किये दियेको छा अता बंद यूटा 50 बोल्ट को बैटरी दियेको छा चा आमी ले 10 ohm को रेजिस्टेंस ने जोडेका छो तेस्ट यो सर्कीट मा करेंट से कथी फॉलो बाय रहेको छा ता बंद 4.5 अंपर करेंट से फ् जाँ बाट I equal to V by R होंचो EMF होंचो ते बायर आमीले सिम्बोल E लेखेऊ E divided by R, V equal to IR बाट E divided by R वायो रा R चांक के उने बायो ता वंद शर्कीट मा जोडेको रेजिस्टेंस पलस बैटरी को इंटर्नल रेजिस्टेंस गरर आर प्लस इस्माल र वुने बायो यहाँ बाट करेंट को वैलू दिएको 45 equal to आमीले बैटरी को पनी बैटरी को EMF को वैलू 50 वोल्टेज दिएको छा 50 उने बायो तेस्ते सिरीज मा जोडेको रेजिस्टेंस आर चाहर आमीले आ इस्माल आर इंटर्नल रेजिस्टेंस आर कालनो छा R प्लस 10 गरियो यहाँ बा Uniform Magneticated experiences . युटा Magnetic needle अ युटा Magnetic liquid मां छे राखे व भने तेसले चीच्पीरेंस गर्शा टर्क बढटनर्ट फोर्स और्फोर्स और्ट और्टिक सैनड दर्क औरशनास थस्टेंस दिए युटा Magnetic Ne symbol 1 आर इंटिक न्पोर्स अर proposition 2 बायो जान्छाल को है रेखेमा 돼झ hope एदि दुयोटा इकोल औन अपोजिट फोर्स दुयोटा इन मा लागछा बने तियो तो कापल को फ़ाम उने भायो रधि कापल फ़ाम भायो ने तेसले तर्क तो अबिश्ली एक्पेरेंश गरिया आछा ते भायरा A magnetic needle kept high uniform magnetic field experiences, torque but not force, जुन्चे आमरो option एमाछा तेस्ते आमिशंगा question no.70 छा, in LCR circuit, the inductive resistance at resonance frequency is 100 ohm and resistance is 5 ohm Quality factor of the circuit is, बन्र question सो दियो, question सा, आमिला class 12 physics को, AC chapter बाटा सो दियो जान LCR circuit को resonance condition माचा, quality factor Q equal to कती उन्चा ता बन्दा, XL divided by R उन्चा, जान XL बने को चाई Inductive resistance हो, र inductive resistance को बेलो 100 हो, र आर बने को, resistance हो, जुसको बेलो 5 ohm हो, 100 divided by 5 गर्रा, आमिला quality factor equal to 20 आमने बायो तेस्ते आरका question छा, question no.72 an electron accelerated from raise to potential difference of 100 volt, its final velocity will be E बने रा question लेशो दियो तेसको solution तरफ लागो, तेसको लागे आमरो energy को formula छा, half mb square equal to eb चा, याम बने को electron को mass होने बायो, v velocity, E बने को charge of electron रो capital V बने को चाई potential difference होने बायो याँ बाट आमिला B को value निकाल नो छा, यो formula बाट आमिले B को formula डिरावी करो vehicle to root dot 2 eb by M आमने बायो, E charge of electron, B चाई voltage divide by याम mass of electron करे रामिले value राहियो प्राइन साल चे कती आयो, 6 times 10 to the power 6 meter per second आयो, जुन चे यामरो option D माचा तेस्ते अरको question छा, when the proton collides with an electron, which of the following characteristics of proton increases? energy, wavelength, frequency, impulse proton रो electron चाई normal condition मा collide गरना सक्दईना, रह यदी collide गरी आले बाने, पनी proton ले energy चाई लास गर्छा रह त्या आया neutron को formation होन्छा मतलब, electron रो proton collide गरे बने, proton ले energy lose गरने बायो energy lose गरनुको मतलब, energy decrease उने बायो characteristics increases बने रशोदे को बनाले energy ता decrease उन्दर रही चा, बाने आमी संग, E equal to HF बने फर्मला चा जावाट लेम्डा संग, E correlation चा कस्ता आऊचा था बन्दा, inversely proportional correlation आऊचा ते बायर, energy decrease उन्दा चाई, lambda increase उने बायो, wavelength increase उने बायो तेसले आमरों answer चे option B उन्दा, wavelength, energy चाई उन्दा, wrong answer माचे ठीक लागे चा तेसले question number 75 हो चा, the half life of a radioactive sample is 10 years, it means its life is बने रहा question लेशोदे अब इन ट्रांसकोईशन को बिशेशता है रनुस, half life बने पुछी ता पायर ले लागना सक्छा, आधा समय, आधा समय 10 years चा बने पुरा समय तो, तेसको double 20 years होने बायो बने ता पायर ले लागना सक्ला तरह तेस्तों हो दाई न, जा आमेर ला अप्चन एमाई 20 years तीएगो चा, येस्तों चाएं हो दाई न, किना की radioactive sample को decay चाएं, एक दमाई continuously एउटई rate माँ decay होने बने ता मुदाई न, इन ये उरको decay ता exponential rate मा उन्छा, ते बायर आफ लाइफ 10 years को चाएं, डबल एसको लाइफ हो दाई न, परव एसको लागे आमे फार्मुला आई उजगार सो, ती आफ और थात आफ लाइफ को आमे लाइफ फार्मुला सो, 0.693 divided by lambda, यावड़ लेम्डा को बैलोकती आयो ता बन्द, 0.693 divided by T half हामिला दियेको स, 20 years, लेम्डा को बैलोकती आयो, 0.693 divided by 10, ती एबरेज अर्थात, इसको मीन लाइफ को फर्मुला से क्योंच, ता बन्द, 1 divided by lambda होंच, ते बायर, 1 divided by 0.693 divided by 10 उने बायर, ते यो 10 साए दियेको दियेको, लाइफ से को ती आयो ता बन्द, 14.43 यहर सायो उन्च, आमरा अप्शन C मा छा, ते सते पोईसन नमर 75, आजा को लागी लास्ट कोईसन छा, NPN ट्रांजिस्टर्स आर मस्ट प्रिफर्द द्यान ट्न, PNP ट्रांजिस्टर्स, इसको प्रिफर्द द्यान इसको करेक्ट अप्शन अप्सन D ऊन्च, NPN ट्रांजिस्टर्स मा छाइं, मेजरीटी चार्ज्केरियर की होन्च था बंद, इलेक्ट्रोन होन्च, बनी PNP ट्रांजिस्टर्स मा छाइं, वब्दोसं उन्च, यान पी यान ट्रांजिस्टर चाइं मोर फ्रिफर्ड उने बायो किनकी यसमा उने मेजरिटी चार्ज केरियर इलेक्ट्रोन को चाइं मोविलिटी वोल्स को बंदा धेरे उने बायो आमी यसाई गरी BSC CSIT इंट्रांस्पिट प्रिशन का लागी पास्टेर क्वेशन सोलूसोन अरू अप्लोड गरने क्रम माँ छो तेसी क्रम मा आमी 2077 मोडल सेट को और को वीडियो माजे आमी केमेस्ट्री का क्वेशन अरू सल्व गरने छो क्वेशन नमर 76 देखी 100 सम्माजे आमरो केमेस्ट्री को क्वेशन अरू रहेको छो आमी और को पार्ट माझे के मेस्ट्री को तियो सब़ाई कोईशन अरू सल गरने सो तिसलिए आमरो चैनल एप फॉलो गरना का लागी सें सब्सक्राइब गरना सकनों सहीता